मैं आपसे सीधे सीधे पूछूंगा, आप मोदी जी के पीछे क्यों पड़े रहते हैं?
ये आप कोई सीधे सीधे नहीं पूछ रहे हैं, है ना? ये भी मुझे लग रहा है कि आप सीधे तरीके से पूछ ही नहीं पाए, है ना? क्योंकि अगर सीधे तरीके से पूछा जाए, who is Modi, कौन है मोदी? आप ये भी बोल सकते हैं कि देश के प्रधानमंत्री के बारे में आप ये कर सकते हैं। तो मोदी जी ने अपने नाम से देश को पर्सनलाइज भी कर लिया है। मोदी जी खुद को देश समझने लगे हैं, उनके समर्थक मोदी जी को देश समझने लगे हैं। वो प्रधानमंत्री हैं। एक केंद्र सरकार होती है, एक प्रधानमंत्री होते हैं। जो पिछले 75 सालों में, 76 सालों में बहुत सारे लोग आए गए, अपना काम किया। और प्रधानमंत्री की आलोचना करना किसी मुद्दे पे, किसी भी चीज़ों में, क्या गलत है या अलोकतांत्रिक है?
वो तो कहते हैं कि मैं तो आलोचना का स्वागत करता हूं और मैं तब के आया हूं, मैंने अपनी पीठ मजबूत कर ली है।
हाँ, झूठ बोलते हैं वो, ये पूरे देश को मालूम है। और इन्हीं चीज़ों से तो हम लोगों को बोलने का ये मिलता है। इसमें से जितनी तीन चीज़ें, चार चीज़ें आपने बोली, इसमें से कौन सी बात सच है? सारी बातें झूठ बोलते हैं वो। आज देश में किसी से भी आप पूछिए, मुझे उनसे कोई नहीं, हमें देश के प्रधानमंत्री से लेना देना है। अगर आप देखें, लोग बोलते हैं मोदी जी के बारे में, आप 2014 के पहले मुझे मेरा एक स्टेटमेंट दिखा दीजिए कभी हमने मोदी जी के बारे में बोला हो। 2014 के पहले मैं मनमोहन सिंह के बारे में बोलता था, वो देश के प्रधानमंत्री थे। मैं प्रधानमंत्री के बारे में बोलता हूं क्योंकि वो जिम्मेदार पद पे बैठे हैं, वो बहुत सारी बातें करते हैं, उससे हमको बहुत सारा बोलने को, कहने को मौका मिलता है।
आप बाबा जी के बारे में भी बोलते हैं।
हाँ
अभी आप कानपुर गए तो आपने एक वीडियो डाल दिया बाबा जी के नाम पे।
हाँ,
क्या आपको बाबा के बुलडोजर से डर नहीं लगता है?
नहीं, इसका मतलब उत्तर प्रदेश में जितने लोग रहते हैं, आप हो गए, आपके साथी हो गए, सब लोग डर डर के रह रहे हैं, है ना?
नहीं, बिल्कुल नहीं।
नहीं नहीं, आपने बोला ना कि आपको डर नहीं लगता, मतलब यहाँ पे अगर उत्तर प्रदेश में रहना है तो डरना ज़रूरी है कि हमने ऐसी सरकार चुनी है कि हम डर के रहें? ये हमारे चुने हुए, जनता के, पब्लिक के चुने हुए नुमाइंदे हैं, इनसे हमें बेखौफ होना चाहिए। ये हमारे रक्षक हैं, हमारा ख्याल, हमारे समाज का, प्रदेश का चीज़ें करना, और हम इनसे डरें? अगर ये डरने वाली बात कर रहे हैं आप, it means something is wrong.
डराने का काम कौन करता है? एक हमारा चुना हुआ प्रतिनिधि मुख्यमंत्री, जो हम सबके लिए, हम सबकी सहूलियत के लिए है, बेहतरी के लिए, रक्षा के लिए। और अगर आपको लग रहा है कि उससे डरना चाहिए तो आप भी गलत सोचते हैं, गलत मैसेज दे रहे हैं, है ना। हमें तो ये कहना चाहिए कि हमें अपने सरकार से, अपने मुख्यमंत्री से, अपने प्रधानमंत्री से, अपने चुने हुए नुमाइंदों से, किसी से डरना नहीं चाहिए। जो भी बात है इनसे खुल करके करनी चाहिए। हमें ये करना है। और रही बात, चाहे वो योगी जी हों या मोदी जी हों या केजरीवाल जी हों, कोई भी हों, हमारा व्यक्तिगत किसी से कहीं कोई रहा नहीं है। मैं पहले की जो पूर्व की सरकारें थी, आप देखिए ना, यहाँ पर सपा की सरकार थी, सपा की सरकार के ऊपर मैंने क्या क्या हास्य व्यंग्य नहीं किए हैं। हम लोग मिमिक्री करते थे स्वर्गीय मुलायम सिंह यादव जी की, हंसाते थे उनका नाम, उनकी भाषा, उनके बोलने के तरीकों को लेकर के। अखिलेश जी के ऊपर हमने कितने वन लाइनर्स और टीका टिप्पणी कितनी की, लालू जी के ऊपर की, मनमोहन सिंह जी को लोग क्या क्या नहीं बोलते थे देश में, एक प्रधानमंत्री के ऊपर ऐसे ऐसे जोक बोलते थे। तो आज मैं जो काम करता हूं, मेरा काम है हास्य व्यंग लिखना, बोलना, परफॉर्म करना, तो मेरे काम पे पहरा बैठाया गया है। मेरे काम पे आप
आप मानते हैं कि आपके काम पे पहरा बैठा दिया गया है?
नहीं, आप कह रहे हैं ना कि आपको डर नहीं लगता, it means ये पहरा है ना।
मैं आपसे पूछ रहा हूँ।
नहीं, जैसे आप पूछ रहे, मैं आप पर्सनली आपकी बात भी नहीं कर रहा हूं, मैं जैसे आप पूछ रहे हैं ऐसे बहुत सारे लोग पूछते हैं, ये सवाल उनके मन में कहां से आता है? इसका मतलब प्रदेश में कुछ तो गड़बड़ है, नहीं तो ये कोई भी एक अननोन आदमी ऐसे सवाल कैसे कर सकता है? मैंने कभी कोई गलत बात की हो?